लेक्ट्रा तक कौन रुकेगा दो लोग रुकेंगे बस वो नहीं हो पाता है पता है वो स्टार्टिंग में जो हो गया सो हो गया कोई नहीं चलो फटा-फट से करेंगे डेट है आज का पंदरह बारह दो हजार तेइस बहुत ही जल्द हम 24 लिखने वाले हैं लेक्ट्र कितना है arithmetic progression का third है किसी का birthday था क्या पंदरह को किसी का था किसने बोला था okay शायद नहीं है so the fourth term of AP is zero ठीक है fourth term क्या है इसका zero है prove that prove that its 25th term is triple then इसका जो 25th term है वो क्या है triple then मैं रिशी बोल रहा है कि 14 को था हां मैं रिशी बोल रहा है कि 14 को था बर दे किसका था रिशी कम शायद मैं बिलेटर happy birthday रिशी अगर आपका कल था तो कल हमारी class नहीं हुए थे so रिशी को यहां पर मैं बहुत दे विश कर दू अर मैं विशाखा का कल है कल है विशाखा का so विशाखा many many happy returns of the day to you two in advance thank you ma'am मैं मेरा भी 18 को अरे तु रुख जाना 18 दूर है अभी अभी आज कल वालों को पहले हम निप्टा है फिर 18 पर आते हैं 18 दो है अभी time एक तो कल जो बीत गया उनका विश अभी जरूरी है और कल जो आने वाले है प्रिंस का करेंगे ना प्रिंस चामिंग का हरां भी करेंगे 18 को 18 को कौन सा डे है वैसे मंडे ही तो है ट्लास तो होगी अपके इसको कौन सॉल्व करेगा चलो मैं ही करती हूँ छोड़ो सॉल्व क्या आप लोग से करवा हूँ आते संग बोलोगे आते संग खुद तो कुछ पढ़ाया नहीं मैंने हम ही कह रहे हैं सॉल्व करने को चलो मैं बहुत सारी कोईशन कर देती हूँ फिर आप लोग करना थी देती हूँ दा फॉर्थ टर्म ओफ एन एपी इस जीरो ठीक है प्रूब दाट इस 25 तर्म इस ट्रिपल देन इस 11 टर्म सो ए प्लस 3D इस एक्वल टू 0 A is equal to minus 3D इसको मैं 1 ले लेती हूँ A 25 is equal to कितना बोल रहा है 3 A 11 तो A plus 24D is equal to 3 A plus 10D A plus 24D is equal to 3 A plus 30D From equation 1 आपका equation 1 से क्या होगा From equation 1 This is your कितना हो जाया Minus 3D या पिर 30D कितना Plus 24D is equal to 3 minus 3D plus 30D तो यहां से आपका 21D is equal to 21D हो जाएगा यह हो जाएगा 21D is equal to 21D Therefore आपका जो LHS है वो equals to कितना है RHS, hence approved साही किया है क्या हमने? मतलब मैंने साही किया है इसको LHS is equal to RHS प्रूव हो गया है? Yes, ma'am Yes, ma'am Question number 2 Question number 2 If the Pth Qth and Rth सबके उपर TH लगा हुआ है term of an AP is आपका है X, Y अरे बाप रही है कौन सा X, Y है? ओहो If the is X, Y यह किच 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 किया कर रहे हो आप लो? १, ज किच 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 को of and Z respectively So show that class और देगा कि नहीं देगा है जी नहीं तरहे रहे स्टक हो गया और क्या किया जा है स्टक हो गया है यह आपको शो करना है solution लिखते है pth term x is equal to a plus p minus 1 into d यही तो बनेगा qth term कैसा बनेगा मेरा आगे y is equal to a plus q minus 1 into d and rth term जो होगा वो कैसा बनेगा z is equal to not r xy के बाद z आ जाएगा z is equal to a plus r minus 1 into d so we have to prove x q minus r plus y r minus p plus z p minus q is equal to 0 ठीक है हमें यह प्रूट करना है so the next is a plus p minus 1 into d q minus r इसके संग अपने ले लिया now plus में a plus q minus 1 into d इसके संग क्या लोगे r minus p plus a plus r minus 1 into d इसके संग क्या लोगे p minus q is equal to 0 now a q minus r plus यह हो जाएगा r minus p plus p minus q plus में d अलग कर लो में बाकी टर्म्स को so यह आपका कितना हो जाएगा p minus 1 into q minus r plus में r minus 1 into r minus p plus में r minus 1 into p minus q this is equal to 0 यह ही पूछा था क्या हम से रूप करने के लिए इसको और और भी आप मतलब further आप इसको तोड़ के लिख सकते हो a कैसे लिखोगे बताओ a plus d a के संग कुछ है plus के संग कुछ है d के साथ कैसे लिखोगे a into 0 plus d यह पूरा क्या हो जाएगा खतम नहीं हो जाएगा plus minus plus minus हो जाएगा ना cancel out yes as well yes ma'am आज बहुत लोगों की तब्यत खराब है शायद से अवाज से लग रहा है या फिर थंड जादा है plus qr minus ma'am थंड जादा है कोई बात नहीं आप लोग रजाईन में मतलब fat के हराम से class में तेको मैं कटकी बस यह समझ लेना कि यह 0 है तो अब इसको हम लोग लिख रहे है dpq minus r plus qr minus p minus q minus r minus यह कितना हो जाएगा r minus p again minus में और क्या बचा मेरे पास p minus q is equal to 0 so a into 0 plus d into 0 is equal to again 0 अब जब 0 0 हो गया है therefore अब बोल सकते हो कि left hand side is equal to right hand side चे क्या yes ma'am चलो next चलते question number 3 देखे question number 3 अब AP इतना कर लिया है कि मेरे को लागरा एग्जाम के लिए पापी आपाने से इसी केंडे से लाएगा find the sum of first find the sum of first 40 positive integers after first 40 positive integers divisible by 6 also find the sum of first 20 positive integers 20 positive integers 20 positive integers divisible by by 5 5 और 6 छीक है solution पहले तो first positive integer find out करना है तो इसको कैसे करेंगे S N is equal to N upon 2 2 8 plus N minus 1 into D छीक है छीक है सो S N is equal to N कितना है 40 upon 2 2 into 6 plus 30 into 6 हो जाएगा ध्यान देना अगर मैं कहीं गलत लिखू तो बताना 39 हो जाएगा N minus 1 यानि कि 39 S N is equal to ये 20 ये कितना हो जाएगा 12 plus 39 into 6 39 6 हो कितना होता है 6 9 to 54 को 4 5 carry 6 3 18 plus 5 25 होता है 18 plus 5 कितना होता है 23 होता है यह maths है यहां से दो वहां से 3 234 ये आगया ये 12 हो जाएगा 234 plus 12 कितना होता है 6 4 2 246 into 2 26 जा 12 का 2 carry 1 248 922 4 plus 15 5 9 2 0 कुछ तो गरबट है 4920 होगा ये answer is your 4920 ये हो जाएगा so now numbers divisible by 4920 5 और 6 कितने numbers रहे हैं यहां पर आपका 30 भी है 60 भी है तो आपका 600 तक है so using the formula now using the formula s n is equal to n upon 2 2 a plus n minus 1 d which is equal to 20 upon 2 60 plus ये 20 minus 1 यानि कि 19 हो जाएगा तो 19 d कितना हो जाएगा 30 है हमारा तो ये कितना हो जाएगा भाई ये again 2 10s are 20 अब इसको करो 19 3s आ plus 16 ये हो जाएगा अब कर 57 6 ये आएगा 6 3 0 0 s n is equal to 6 3 0 0 एक एसन आपने यहाँ निकाला 49 2 0 एड एक एसन यहाँ निकाला चलो question number 4 करते हैं अगर आप लोग का मन हो थंडी में वैसे मन तो होता नहीं तो आप लोग भी solve कर सकते हैं साथी साथ note book में find the sum of all three digit all three digit numbers which leave remainder 3 when divided by 5 जब वो 5 से divide हुआ तो remainder उसने कितना leave कर दिया 3 ऐसा हम ही क्या करना है find करना है 3 digit number कैसे करेंगे इसको solve यह मुझे solve भी नहीं करने दे रहा है बच्चो कहां गया यह एक minute तो रुकना पड़ेगा यह भी अपना break ले लेता है हम इसको break नहीं देते है न तो यह अपना break खुद लेवल का कौन सा formula लगाएंगे इसमें वैसे a plus n minus 1 into d वाला solution पहले तो 3 digit number आपको find out करना पड़ेगा so 3 digit numbers which leave remainder which leave remainder 3 when divided by when divided by 5 are 5 से divide करने पे जो remainder आपको छोड़ने so 103,108,998 ठीक है तिल 998 ता an is equal to आपका होगा a plus n minus 1 into d 998 is equal to 103 plus 5 n minus 1 आप समझ रहे हो यह सब कहां से आया है 3 digit number लेना है 1000 तो 4 digit में चला जाएगा तो 4 digit से पहले तखा और 100 के बात से start करो तो 103 से start होगा 998 तका के रुख जाएगा एक मैं आपको बताती हूँ यहाँ पे तरीका जब भी ऐसा कोई question आया तो क्या किया करो 3 digit बोले तो 100 के बात से start करो starting number लेलो जैसे 103 मैंने ले लिया और आपको यह न समझ में आए कि आप कहां जाके रुखना है तो 4 digit number के पहले से 3,4 number का आप divide करके देखना शुरू करो जैसे 998 पे यहाँ के रुख गया N 180 हो गया नाव तो फाइट नाव तो बोलिये बोलिये तो फाइट फॉर्दर यूस दा पॉर्मुला बोलिये आप लोग कुछ बोलना चाहते हो तो तो हैंड रिस किया है SN is equal to N upon 2 into 2A plus N minus 1 into D so SN is equal to 180 upon 2 जो N निकला था आप पर 2103 plus 5 again 180 minus 1 क्या हो गया भाई इतनी सारे हाथ क्यों उठ रहे हैं 99090 बताओ किसने हैंड रिस किया कोई दिखा सा ना ही है दिक्कत तुपाहे हाथ रेस कर रहे हो चलो एक और question किया जाएं यह question तो हो गया आपको तो इतना number हुआ है अभी तक हमारा 4 पाच्वा number करते हैं आज का class हमारा basically यही है solve कर रही हूँ मैं आप लोग थोड़ा analyze कर रहे हो तो अच्छे analyze करो question number 5 is find the sum of find the sum of 1-1 upon n plus 1-2 upon n plus 1-3 upon n plus up to n terms ठेक है कैसे find out करेंगे यह आपको 1 plus 1 plus and so on till n terms तो पहले लेना पड़ेगा इसका sum find out करना है till so on n terms तगी आपका हो जाएगा minus यह होगा आपका 1 upon n plus 2 upon n 1 upon n plus 2 upon n plus 3 upon n plus so on till n terms ठेक है नव फॉर्मुला यूस करके sn is equal to n upon 2 2a plus n minus 1 into d so sn is equal to n minus n upon 2 2 into 1 upon n यहाँ पे हो जाएगा और क्या होगा plus n minus 1 into d में क्या होगा 1 upon n difference उनका होईए 1 upon n का एक एक करके बढ़ रहा है बस निमरेटर में n minus 1 minus n upon 2 plus 1 upon 2 so sn is equal to आपका हो जाएगा n minus 1 upon 2 अब कौन है टुक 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 सीमा कुमारी अच्छा प्रिंस आपको follow back किया जाएगा मगर अभी नहीं chat section में ने on रखा है बर अभी आप बात मत कीजिये ठीक है hello अंजली क्या है आपको follow back किया जाएगा don't worry अभी आप यहाँ पर ध्यान दिए class में so now the next is इसलिए मैं questions आप से करवाती हूँ पता है क्योंकि मुझे पता है मैं question करूँगे आप लोग सोजाओ जोजाओ या तो कुछ अलग काम करोगे आप से करवाओ तो थोड़े से active रहते हो इसलिए math class में teacher questions बच्चों से करवाता है अडे तुम जाओ अपने घर question number six पे चलो चलते हैं if the following terms if the following terms form an AP find the common difference आपको क्या find out करना है find the common difference and write the next three terms आपको इसके next three terms लिखने है write the next three terms ठीक है 3.3 plus root 2.3 plus 2 root 2.3 plus 3 root 2 and so on कैसे करोगे कोई आइडिया है किसी को next three terms आपके जो होंगे next three terms are d कितना है एदर में d है root over 2 common difference next three terms कितने होंगे 3 plus 4 root 2.3 plus 5 root 2.3 plus 6 root 2 and so on और क्या करों में बताओं और कुछ करना है मुझे आपके कोई formula formula लगाना है मुझसे तो बन ही नहीं रहा है ये question solve ही नहीं हो रहा है कोई करेगा क्या मेरे smart बच्चों में से solve मुझसे ही solve कर दो बता तो दो कि हाँ इसके बाद क्या करना है अंजिली अंकिता अमित सौरव प्रिंस वंशिका पायल पलक सबका नाम ले लिया है क्या करेंगे बच्चों कुछ समझ में नहीं आये थोड़ा help करो न मेरे क्या करूं मैं इसमें आगया सच में नहीं समझ आ रहा है कि कह रहा है if the following terms form an AP find the common difference, write the next three terms common difference लिख दिया, next three terms लिख दिया अब कोई formula भी मांग रहा है क्या हमसे पढ़ने के mood में हो या फिर सब लोग क्या mood में हो सोने उने के mood में हूँ, क्या mood में हो बताओ ना मैं प्रिणने के mood में है पढ़ने के mood में हो तो मैं पढ़ने के mood में हूँ लेकिन पता है, इतनी खामोशी रहेगी तो मैं ही निद्रा में चली जाओंगे योग निद्रा हूँ तुछ योग निद्रा से वापत आना थोड़ा मुश्किल हुआ हुआ एक्चली मैं मेरा ध्यान नी था वही बात ध्यान मैं ध्यान कैसे होगा मैं मिस कहीं इंस्टा पे कर रही है मेरा से बात है क्लास के समय इंस्टाग्राम बगरा मत यूज करिया आप लोग मैं आपको यही सजेशन दो हुगी ठीक है क्योंकि बोर्ड इग्जाम पर टाइम है ना इंस्टाग्राम में कम यूज करिया लाइफ के लिए अच्छा होगा एंड स्पेशली अभी देखो यह गंता जो होता है यही रीजन है कि मैं आप लोग से सॉल्ट करकर करके आंसर पूछती हूँ जिस दिन मैंने नहीं पूछा उस दिन हो गया काम समाओ किसी का ज्यान नहीं तो इसलिए मेरा ध्यान नहीं था अच्छा अच्छा कोई बात नहीं और चलिए अंजली की जो भी प्रॉब्लम है जिससे उनका ध्यान नहीं लग रहा है और प्रिंस आपको भी सजेशन दोगी कि इंस्ट्राग्राम आपको बिल्कुल ही मत खोलिए बाकि लोगों को तो कम खोडने का सुझाओ आपको बिल्कुल ही ना खोडने का सुझाओ मेरी तरफ से यहां पर ध्यान लगाए थोड़ा ठीक है नेक्स्ट्री टर्म्स आर 3 प्लस 4 रूट 2.3 प्लस 5 रूट 2.3 और इसके आगे हमें कुछ करने की कोई जरुरत नहीं है आंसर इतना ही है चली दूसरा क्वेश्चन सॉल्ब करते है क्वेश्चन नमबर 7 find the sum of equation आपको रेक्टिम चलो find the sum of a plus b comma a minus b comma a minus 3b till 22 terms ठीक है क्या से नहीं काले sn is equal to n upon 2 sn is equal to n upon 2 2 a plus n minus 1 into d अब मुझे आप लोग बताएंगे कि यहापे मैं क्या value put करो मुझे बताओ बस मैं यहापे लिख जोंगे yes क्या put करो sn is equal to n की जगा पे मैं 22 22 upon 2 okay and 2 a की जगा पे a plus b plus 22 minus 1 and d की जगा पे d कितना है इदर में common difference कितना है इनके बीच का minus 2b है so minus 2b yes मैं minus 2 hmm देर से आये सवेर आये केते न देर आये सवेर आये 211 जगा 211 मैं 22 is equal to 22 into 2 minus 10b यह क्या बोल रहा हो करी तू मैंटिप्लिकेशन ए माइनस 10b आंसर मैं इसका oh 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 2 2 multiplication a minus 10b चलो देखते भाई मैं तू इधर सॉल्ट करी थी मेरा ध्यान बटका भी आप लोगोंने अब यह कैसा होगा यह 11 हो गया and यह हो जाएगा आपका 2a minus यह कितना होगा 21 minus 2 40b sn is equal to यह होगा 22a minus 440b आप लोगोंने जो निक्ता ला वो यहां से common लेने पर आजाएगा कैसे आएगा अभी S22 निकालना बागी है क्या अरे भाई दुनिया से निराले निराले अगर आंसर साएगे तो मैं किसको सही मानू मेरा क्या हुआ सही है कि आपका क्या हुआ सही है बताओ कहा कहा से आंसर आया है यह सही है SN इसको अनलाइज करके बताओ तो मैं चो आपका थर्ड स्टेप है उसमें 11 multiplication 2 A plus 2 B minus 4 2 B नहीं आएगा आयेगा मुझे नहीं पर चैसल तो आपसे पूछ रहा हुआ क्या आएगा करताओ तो लगता है मैंने गलत कर लिया इसलिए मैं बैट गए अनाम से अब आप बताओ इसलिए माइनस या फिर प्लस मैं माइनस किदर से यह तो 2 A plus 2 B ही होगा ना माइनस किदर से आगया मैं प्लस माइनस माइनस होता है तो मुझे भी पता है प्लस माइनस माइनस होता है तो 2 A plus 2 B के बीच में माइनस कहां से आया? इधर आएगा ना माइनस यहां पे आएगा I agree Yes, ma'am, यहां पे आएगा तो यह तो हो जाएगा आपका 21 यह माइनस 21 माइनस 2 B A हो जाएगा तो माइनस 21 माइनस 2 B तो माइनस 2 B plus 2 B cancel हो जाएगा ठीक है? Yes, ma'am तो बचेगा क्या? 2 A minus 21 तो 11 2 is a 22 A minus 21 into 11 कितना होता है? भाई इतना डाउट कहें को है इधर बता उसका अंसर तो माले टास्क प्रिंस आप जो अंसर बोल रहते हो कहां से निकाले आप? कहां से आया आपका अंसर? मेरे तो नहीं आ रहा बोलो कहां से निकाले गूगल उगन से बोले क्या? सही बताईए ना ता कि हम जल्दी आगे बढ़ें अंजली आपी बताईए अंकिता आपको क्या कर रहे हो कुछ समुझ में नहीं आ रहे है जब पता रहे है 21 into 11 कितना होता है मैं ही पत्ति 21 into 1 बंजा 1 1 बंजा 1 1 बंजा 2 231 231 मेरे मुलने वाद आपको भी आ गया है ठीक है 231 तो आ गया यह कैसा अंसर निगला है तो बड़ा अधूरा अधूरा सा लग रहा है क्या किया जाए माइनस तो कर नहीं सकते तो प्रिंस कौन सांसर बोल रहे थे कि कौन सी गूगल और अलेक्स से पूछ के बोले मुझे यह बता दीजे जरा कहा 10-1 क्या-क्या आ रहा था आपका हो कहा से आया हमें नहीं मिल रहा है थोड़ी हेल्प कर दो मैं चली अगले question में ठीक है? आंसर इसका यह है अब आप देख लो आंसर में क्या problem है? क्या गड़बर भोटाला हुआ है अगर कुछ हुआ है तो बताव अभी देखकर मैं बढ़ जाती हूं आगे जाओ किसी यह कुछ बोलना नहीं है तो मुझे भी नहीं बोलना उसका अंजर होई होगा 50 इसलिए आप दो अ़िए बह Alejні लो फ्योड वेस्ट दू यब अएचिछ लोगे नाप युगे होम वेस्ट इसफ यू वn then prove that, prove करना है आपको, prove that the nth term is p plus q minus n, यह आपको prove करना है, कैसे prove करेंगे, a p is equal to मेरा q है, a plus p minus 1 into d is equal to q, so a q is equal to p है, this implies, कितना हो जाएगा, a plus q minus 1 into d is equal to p, यह number 1, यह number 2, so from equation 1 and 2, from equation 1 and 2, d, p minus q is equal to q minus p, d is equal to minus 1 over there, अगर आपको common difference minus 1 मिला है, now putting the value of d in equation 1, 1 के अगर put करते हो, so putting the value of d, putting the value of d in equation 1, a is equal to q plus p minus 1, q plus p minus 1, so an is equal to a plus n minus 1 into d, तो an आपका कितना होगा, q plus p minus 1, minus 1 and minus 1, so an is equal to a plus p minus 1, hence proved, ठीक है, done, एक question आपको दूख क्या करने को, येस माम, रो रोके तो येस, बोले हो, चलो, question number 9, एक ही देखती हूँ, देखती हूँ, इसको कोई करता भी है कि मैं ही करूंगी पता नहीं, if, आज का क्लास प्लेट करेंगे, आज हमारे क्लास इंडाले अनिवजी नहीं, 1 upon x plus 2, 1 upon x plus 3, 1 upon x plus 5, are in a, p, so find x, आपको x find out करना, चलो, अगर आप कर लेते हो, तो मैं आपको मान जाओंगी महान, और मैं आपको, आपको बताते हूँ, रोको इन लोगों को, क्या मैं? आप इसको solve कीजिए, अंजली, अंकिता, सारे लोग इसको solve कीजिए, जो question मैंने दिया है, तीन से चाल मिनट पर time देती हूँ, and मुझे answer रता गया, मैं पूश्चन नहीं देख आपको, अभी दीखेगा, अभी मैंने दीखूँ ये question, क्यी दुटिए, गाहिए, अभी मैंने को ताहन हूँ Oregon विर मैंने अभी मिनन, अ झाल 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 हो गया कितना मिला? मैम एक्स बननाया यस मैम एक्स बननाया आप लोगों को तो वन मिला जिनको नहीं मिला उनके लिए मुझे सॉल्ट करना है तो यह आपका कितना है? आपने कैसे सॉल्ट किया? यह बताओगे? मैम सबसे पहले जो हमारा अपन एक्स प्लस फाइफ माइनस वन अपन एक्स प्लस थ्री तो फिर उसके बादा है मैम तू अपन एक्स प्लस थ्री इस उकल तो वन अपन एक्स प्लस तू प्लस तू अपन एक्स प्लस थ्री इस उकल तू एक्स प्लस तू अपन एक्स प्लस तू अपन एक्स प्लस 2 multiplication x plus 2 multiplication x plus 5 is equal to x plus 3 multiplication 2x plus 7 फिर मैं इसमें लगाया 2 multiplication x square plus 7x plus 10 is equal to 2x square plus 7x plus 6x plus 21 2x square plus 14x plus 20 is equal to 2x square plus 13x plus 21 14x minus 13x is equal to 21 minus 20x is equal to 1 thank you, आपका movie दर दो ही लगागा, इतना ज़्यादा बोलना पड़ा आपको okay, good one, so यह आपका हो जाएगा 2x, बहुत इजी यह बस solve करना है, cross करके upon में यह आप अगर निकालोगे तो x square plus, यह कितना होगा 7x plus 10 is equal to 2 upon x plus 3 हो जाएगा यह कैसे आएगा 2 upon x plus 3, इसको equal to करोगे तो 2 upon x plus 3 हो जाएगा, plus करोगे तो this implies 2x plus 7 into x plus 3 is equal to 2 into यह बचा हुआ इदर जाएगा, x square plus 7 x plus 10 generally हमने क्या किया है, cross multiply किया है this implies 2x square plus 13 x plus 21 minus, sorry, equal to 2x square plus 14 x plus 20 plus 14 x plus 20, हाँ, यह क्या हो गया, तो आगया minus 1, सब में से 1-1 तो हो ही जाएगा plus 14 x, minus 20 यह plus 20 हैं कितना? plus 20 therefore आपका x is equal to कितना आगया? 1 इसी तरीके से आपका x जो है 1 आएगा जिन बच्चों का नहीं हुआ होगा, वो यहाँ पे देख ले तो भी हो जाएगा एक और question देती हूँ आपको, question number इसको भी कर लो जरा तो फिर हो जाएगा, सोने पी सुहाँगा क्योंकि अभी तो हमनों बहुत easy question कर रहे थे, यह थोड़ा सा difficult होगा, ज्यादा नहीं find the sum of all natural numbers, all natural numbers मैंने देखा है कि जब आपको खुछ से question solve करने को दिया जाता है, तो कुछ बच्चे उसमें से class को छोड़के जाने लगते हैं उसी से समझ में आता है कि उनको maths कैसे पढ़ना है, उनको maths पढ़ना है, बेड़ पे सोके अराम से class देखते हुए जैसे हम लोग phone पे movie देखते हैं न, instagram खुछ के reels देखते हैं वैसे उनको देखते है, ओ, यह ऐसे question, इसका ऐसा answer होगा अरे भई, maths तो ऐसा subject है, जो जब तक pen से ना करो, वो होगा ही नहीं जीवन में solve अब या तो वो बहुत पढ़ाकू होंगे, तो खुछ से कर रहे होंगे solve और यहाँ पे उनको time base लग रहा होगा, तो वो भी ठीक है, मुझे उससे कोई दिक्कत नहीं है बट simply class को leave करके चले जाना, तो वो कुछ तो show करता है वो वरना दो मिनट तो बैक ही सकता है, कोई भी solve करने के लिए which are neither divisible by 2 nor by 5 ठीक है जिसको जा कर लो, मैं यहीं हूँ, ठीक है, कर लो कर दो झाल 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 हुआ हुआ बच्चो कि मैं चली गए तो आप लोग भी चले गए हुआ त्री स्टेप पी आए इतना डिफिकल्ट दे दिया क्या मैंने मैं थ्री स्टेप आए मेरे तो त्री स्टेप चलो अंकेता ने बोला है मैं करवा दो चलो मैं करती हूँ क्या है क्वेश्चिन फाइन संगो त्री स्टेप गेवरे तो निजा क्या मैं इन रिफिकल्ट दे दिया ना मैंने बत्यों देख थीक हे चलो स्टाउसंद डिजिट मैंने बोला था ना तो आप चार डिजिट में जाऊँ आप अगर चार डिजिट में जाओगे जो 2 से भी ना डिवाइड हो और 5 से भी ना हो तो 1 प्लस 3 प्लस 5 प्लस so on till 99 ठीक है, actually मैं ऐसा देखा जाए तो prime numbers type का लग रहा है यह 1 प्लस 3 प्लस 5 so on now n is equal to आपका बनेगा 500 so sn is equal to 500 upon 2 1 प्लस 999, एक और 9 आएगा, triple 9 जो कि 1000 तक जाना है हमें तो 1000 से पहले का number 999 which is equal to, इसको करोगे तो आपको मिलेगा 2, 5, 1, 2, 3, 4, 0 sn is equal to 2, 5, 4, 0 मिलता है कि नहीं एक बड़ देखना आप लो वैसे मिलेगा, क्योंकि 1000 का यहां पे 3 यहां पे एक हो जाए आपको now, अब क्या करोगे 5 प्लस 15 प्लस 25 प्लस so on, प्लस 995, divisibles of 5 n is equal to 100 अगर n यहां पे 100 है तो सम कितना निकलेगा मेरा हेंड़ेड अपॉन 2 रुख जाएए SN is equal to 100 upon 2 5 प्लस 995 which is equal to 5 1, 2, 3, 4 यह हो गया SN is equal to now 2, 5, 1, 2, 3, 4 minus 5, 1, 2, 3, 4 which is equal to 20,000 is the required sum क्या आपको यह मिला का अंजली yes ma'am जब इसके बाद किया फिर उसके बाद मिल गया छीक है तो जिनको नहीं मिला वो यहां पे देख ले और अब और question आज मैं नहीं कराऊंगे आपको आज का question मैं यहीं पे ग्रफ पर हैं Monday करेंगे अग न, Monday क्या करेंगे Quadratic ठीक है बच्चा लोग बच्चा लोग yes ma'am yes ma'am yes ma'am okay so class यहीं तक रखते हैं आज का ठीक है you bye everyone take care good night bye ma'am good night ma'am good night ma'am have a chocolate cream just ma'am good night ma'am yes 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 okay yeah yeah झाल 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 झाल